हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं gg engineering limited share की, क्योंकि इससे संबंधित कुछ ऐसी न्यूज़ें निकल के आई हैं, कुछ ऐसे चीज़ें निकल के आई हैं जिसके बाद इसमें पिछले पाँच दिनों में ही इस कंपनी ने लगभग पचास परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है। उसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। और चूँकि आप जानते हैं कि जब मार्केट 24 तारीख को बंद हुआ था, 24 नवंबर को, उस समय भी इसमें लगभग 10 परसेंट का अपर सर्किट लगा हुआ था। तो इन सब चीज़ों को हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं और जानने की कोशिश करने वाले हैं कि ये जो अपर सर्किट पे अपर सर्किट मार रहा है उसके पीछे कारण क्या है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम इसके चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो बंद हुआ है 24 नवंबर को मार्केट, उस समय ये एक रुपये इक्यानवे पैसे पे ये ट्रेड कर रहा है, वो भी लगभग 10 परसेंट की तेज़ी के साथ। और उसमें 10 परसेंट की जो तेज़ी दिखाई दे रही है वो अपर सर्किट में दिखाई दे रही है। वहीं अगर हम पाँच दिन की इसके चार्ट पैटर्न की बात करें तो पाँच दिन में आप देखिए कि इसने लगभग बावन परसेंट के आसपास का रिटर्न निकाल के दे चुका है, जो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा ग्रोथ दिखा रहा है इसके चार्ट पैटर्न में। क्योंकि कोई भी कंपनी अगर पाँच दिनों में ही लगभग बावन परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दे तो थोड़ा सा एक कंसर्निंग पॉइंट भी निकल के आता है। वहीं अगर हम एक महीने की बात करें तो एक महीने में इसने लगभग साठ से इकसठ परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है। जबकि छः महीने की बात करें तो छः महीने के में ही इसने अपने शेयर होल्डर के पैसे को डबल कर दिया है। और इसके पीछे चूँकि आप जानते हैं कि इसके पहले हम जब वीडियो बनाए थे जिसके बारे में हम डिटेल चर्चा आपको दिए थे कि बताए भी थे कि ये जो कंपनी है वो इंटीग्रिया जो एसेंशिया लिमिटेड है उसके साथ इसका मर्जर का प्लान चल रहा है और उससे संबंधित कमेटी की भी गठन कर दिया गया है। और यही कारण है कि इसमें आप देख रहे होंगे कि ये तेज़ी बनी हुई है। अब हम अगर बात करें ईयर टिल डेट की तो ईयर टिल डेट में लगभग साठ परसेंट का, जबकि एक साल में अगर हम बात करें तो चौबीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दी है। जबकि मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो ये जो कंपनी पचहत्तर पैसे पे लिस्ट हुई थी 2017 में, उसके बाद ये कंपनी लगभग दस रुपये के आसपास टच करते हुए फिर से ये दो रुपये पे आसपास आ गई है और एक सौ चौवन परसेंट का टोटल रिटर्न निकाल के अभी दी है। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे अगर बावन हाई और बावन लो की, तो इसका बावन हाई एक रुपये इक्यानवे पैसे है, जो वर्तमान में एक रुपये इक्यानवे पैसे पे ट्रेड कर रही है। बावन लो इसका चौहत्तर पैसे के है। अगर अपर प्राइस बैंड की बात करें तो ये दस परसेंट का अपर प्राइस बैंड है, अर्थात अब अगला अगर अपर सर्किट लगता है तो दो रुपये दस पैसे पे ये ट्रेड करती हुई नज़र आएगी। जबकि अगर लोअर सर्किट लगता है तो ये एक रुपये बहत्तर पैसे पे ट्रेड करती हुई आएगी और ये दस परसेंट का इसमें लोअर बैंड आपको दिखता हुआ नज़र आएगा। तो हम अगर बात कर लें कि इसमें क्या ऐसा न्यूज़ निकल के आया है जिसके कारण इसमें आप तेज़ी दिखाई दे रही है, तो फिलहाल इसमें कोई भी न्यूज़ आपको नहीं दिखता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि ये जो पिछला न्यूज़ आया है वो पंद्रह तारीख को न्यूज़ आया है और चूँकि मार्केट जो बंद हुआ है वो चौबीस तारीख को बंद हुआ है, उससे पहले पाँच दिनों में ही इसने लगभग इक्यावन परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है। तो इसमें कोई भी फिलहाल न्यूज नहीं दिखाई दे रही है। अब हम अगर बात कर लें कि ये जो 24 तारीख को ये ट्रेड करी है उसमें टोटल जो क्वांटिटी इसमें ट्रेड हुई है वो आठ करोड़ छियालीस लाख छियालीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस शेयरों की टोटल ट्रेडिंग हुई है, जिसमें से लगभग चार करोड़ बारह लाख पंचानवे हज़ार शेयर यानी लगभग पचास परसेंट के शेयर जो है डिलीवरी के रूप में उठा लिए गए हैं। जो ये बता रहे हैं कि इसमें पक्का कोई ना कोई ऑपरेटर की सक्रियता इसमें बढ़ रही है और इसमें ऑपरेटर के बढ़ने के कारण ही इसमें आठ करोड़ जो शेयर ट्रेड हुए हैं उसमें से चार करोड़ के डिलीवरी के रूप में उठाई गई है। जो ये दिखा रहा है कि आने वाले समय में कुछ इसमें ऐसा बड़ा होने वाला है जिसके कारण इसमें ऑपरेटर की सक्रियता नज़र आ रही है। अभी हम इन ऑपरेटरों को एक एक करके डिटेल से देखेंगे। उससे पहले अगर हम आपको एक जानकारी दे दें कि ये जो कंपनी है इसका इंटीग्रा एसेंशिया में मर्जर की बात चल रही है, जिसका डिटेल वीडियो हमने बनाया हुआ है, इसको इन स्क्रीन में दे देंगे, आप वहां से जाके देख सकते हैं पूरा डिटेल। उससे संबंधित जो बिग फोर कंपनी है उसका भी गठन कर दिया गया है। तो हो सकता है इससे भी संबंधित जो न्यूज़ निकल के आए, जिसके बाद इसमें अच्छी खासी जो है तेज़ी देखी जा रही है और ऑपरेटर इसमें सक्रिय होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो इस पर आप वॉच बनाए रखिएगा, इस पर ध्यान दिए रहिएगा। अब हम अगर बात करें इसके बल्क डील की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जिसके बारे में हम बात कर रहे थे कि इसमें ऑपरेटर की सक्रियता पक्का नज़र आ रही है। तो यहाँ पे आप देखिए जो ऑपरेटर है इसमें सक्रिय नज़र होते हुए दिखाई दे रहे हैं और 24 तारीख को ही इसमें लगभग एक रुपये नवासी पैसे पे इसमें ट्रेडिंग हुई थी, खरीदारी हुई थी बीएसई पे लगभग 50 लाख शेयरों की। और इसमें एक तरीके से कहा जाए तो परचेज किया है जो निकुंज कौशिक शाह जी हैं उसने, सिलोनी उपाल ने भी ये चौबीस तारीख को एक रुपये नवासी पैसे पे लगभग पैंसठ लाख शेयरों की इसमें टोटल खरीदारी करी है। हालांकि इसमें बिकवाली भी दिखाई दे रही होगी और इसमें सेल जो चौबीस तारीख को हुआ है एक रुपये अट्ठासी पैसे पे, और यहाँ पे आप देखिए लगभग संतावन लाख शेयर की। उसके पहले जो सलोनी उपाल ने भी लगभग पैंसठ लाख शेयर के सेल किया। उसके पहले तेईस तारीख को इसने भी खरीदारी की थी लगभग सत्तर लाख शेयरों की। उसके पहले जय विनायक सिक्योरिटीज ने भी लगभग इक्यावन लाख शेयरों की खरीदारी की थी तेईस नवंबर को। हालांकि इसमें बिकवाली भी हुई है तेईस नवंबर को एक रुपये साठ पैसे पे, एक रुपये संतावन पैसे पे। तो यहाँ पे आप देखते चले जाइए कि इसमें ऑपरेटर की सक्रियता लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जो ये बता रहा है कि हो सकता है जल्द से जल्द आपको गुड न्यूज़ सुनाई दे या फिर बैड न्यूज़। इसके अलावा ये जो 22 तारीख को भी ये सक्रिय होते हुए नज़र आ रहे हैं और 12 नवंबर को, उसके पहले ये जो सक्रिय हुए थे सितंबर में सक्रिय हुए थे और सितंबर में ही ये जो मर्जर से संबंधित न्यूज़ निकल के आई थी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मर्जर के समय जो न्यूज़ निकल के आई थी उसमें इनकी सक्रियता बढ़ी थी, उसके बाद अब फिर से सक्रियता बढ़ती हुई नज़र आ रही है ऑपरेटर की। जो ये बता रहा है कि ये जो कंपनी है उसमें ऑपरेटर भर भर के भरे हुए हैं और आने वाले समय में कुछ ऐसे न्यूज़ निकल के आ रहे हैं आएंगे जो कि इसको और आगे ले जा सकते हैं और इसमें अच्छा खासा ग्रोथ दिखाई दे सकता है। तो इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप जो है सतर्क ज़रूर रहिएगा और अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क ज़रूर करिएगा ताकि आपका पैसा और निवेश दोनों सुरक्षित रहे और आपका भविष्य भी, क्योंकि ये जो कंपनी है वो एक ऑपरेटर ड्रिवन कंपनी बन के रह गई है और वर्तमान में ये ऑपरेटर इसमें बहुत भारी सक्रियता दिखाई दे रही है ऑपरेटरों की। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।